नमस्कार दोस्तों, valiant Organics limited share जब इस जोन में ट्रेड कर रहा था तभी मैंने आपको कहा था कि अगर ये शेयर अपना 575 का सपोर्ट तोड़ देगा तो उसके बाद इस शेयर में हमें लगातार गिरावट देखने को मिलेगी और आप देख सकते हो ठीक वैसा ही हुआ है। हमें तीन चार दिनों से लगातार इस शेयर में गिरावट देखने को मिली है जैसे इस शेयर ने अपना सपोर्ट तोड़ा है। तो दोस्तों चलिए करते हैं इस शेयर का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं कि क्या यहाँ से कोई बहुत भयंकर गिरावट आने वाली है या फिर हमें यहाँ पर एक कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इस शेयर में इंपॉर्टेंट सपोर्ट की, तो दोस्तों 575 का जो सपोर्ट था ये लेवल अब इस शेयर के लिए एक सपोर्ट नहीं है क्योंकि ये शेयर अब इस लेवल के नीचे आ गया है। तो 575 का लेवल तो अब इस शेयर के लिए एक रेजिस्टेंस बन गया है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं सपोर्ट की तो 512 रुपीस का लेवल एक अच्छा सपोर्ट है क्योंकि पहले भी इस शेयर ने इस लेवल पर सपोर्ट लिया था और उसके बाद उछाल दिखाई थी। तो यहाँ पर दोस्तों फिलहाल इस शेयर में एक ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, वो है 512 रुपीस का लेवल। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये इंडिकेटर्स में क्या चेंजेस आया है। तो यहाँ पर जब तक एम और आर एस आई मैं अप्लाई कर रहा हूँ तब तक दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था कि इस शेयर में एक बड़ी गिरावट आ सकती है, तो आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस शेयर में एम अभी पूरी तरीके से बेरिश वापस से हो गया है और दोस्तों जो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स है वो अभी बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड जोन में आ गया है 22। तो यहाँ पर आर एस आई तीस के नीचे भी चला गया है और अभी 22 के इधर है। तो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड जोन में है। इसका ये अर्थ है कि आर एस आई हमें ये बता रहा है कि शेयर में ऑलरेडी बहुत बिकवाली हो गई है और यहाँ से एक रिवर्सल आ सकता है। तो दोस्तों आइए अब हम देखते हैं इस शेयर में अगर आपने ऊपर के लेवल्स पर खरीदारी की है तो आपको क्या करना चाहिए, हम ये भी डिस्कस करेंगे और हम ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर आपको इस शेयर में अभी खरीदारी करनी है तो कौन से लेवल्स पर आपको बाइंग करनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर पहली बात तो यह है कि अगर आपने हायर लेवल्स पर खरीदारी की है तो आपको एक स्टॉप लॉस लगा के रखना चाहिए था। अगर आप एक स्टॉप लॉस लगाते तो आज आपको इतना बड़ा लॉस नहीं होता है। और जब भी मैं आपको इस चैनल पे वीडियोस बनाता हूँ कोई भी स्टॉक के ऊपर तो मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि आप इस लेवल को स्टॉप लॉस लगा सकते हो, क्योंकि अगर ये शेयर इस लेवल को ब्रेक करेगा तो एक बड़ी गिरावट आएगी। तो पहली बात तो आपको एक स्टॉप लॉस लगाना चाहिए था। अभी दूसरी बात यह है कि दोस्तों अगर आपने इस शेयर में ऑलरेडी बाइंग कर दी है तो फिलहाल आपके पास एक ही ऑप्शन है होल्ड करने का। अगर दोस्तों आपको इस शेयर में एवरेज करना है तो मुझे लगता है कि ये शेयर फाइव हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज़ तक आ सकता है, उसके बाद इस शेयर में एक रिकवरी आएगी, क्योंकि दोस्तों हमने देखा कि इस शेयर का रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स 22 के इधर है, तो अभी ये बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड जोन में आ गया है। तो मुझे लगता है ये शेयर फाइव हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज़ तक आ सकता है, उसके बाद ही एक रिकवरी दिखाएगा।
दोस्तों तो यहाँ पर एक बेस्ट बाइंग लेवल हमारा यही रहेगा 512 के नज़दीक पे। और दोस्तों अगर आप 512 पे ख़रीदारी करते हो तो यहाँ पर आपको 507 रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर ये शेयर 507 के नीचे जाएगा तो और गिरावट आएगी, पर इसकी संभावना बहुत ज़्यादा कम है। अगर हम बात करते हैं टारगेट्स की तो दोस्तों ये शेयर 512 पे सपोर्ट लेके अगर रिकवरी दिखाता है तो शॉर्ट टर्म में 575 का पहला टारगेट अचीव करेगा, दूसरा टारगेट रहेगा 610 का, तीसरा टारगेट रहेगा 675 का। तो दोस्तों यहाँ पर ये हो गए हमारे टारगेट्स, और अगर आपको स्टॉप लॉस रखना है तो 507 का एक स्टॉप लॉस रहेगा। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।